काली मिर्च के दाम दशकों बाद आसमान पर हैं, लेकिन इसके बाद भी किसानों की परेशानियां कम नहीं हुई हैं। इदुक्की को काली मिर्च के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। दशकों बाद भी काली मिर्च की कीमतें उच्चतम स्तर पर हैं, तो वहीं किसानों के सामने सबसे बड़ी समस्या है कि उनके पास अब ज़रूरी स्टॉक नहीं बचा है कि वो इस कीमत का फ़ायदा उठा सकें। एक रिपोर्ट की माने तो किसानों ने अपने परिवार के खर्चों के लिए काली मिर्च का स्टॉक बेच दिया। ऐसे में अब न तो उनके पास स्टॉक बचा है और न ही उससे होने वाले फायदे का कोई रास्ता। वेबसाइट मनोरमा डॉट कॉम की रिपोर्ट के अनुसार इदुक्की में जब स्कूल फिर से खुले तो ज़्यादातर किसानों ने किताबों, यूनिफॉर्म और स्टेशनरी के खर्च को पूरा करने के लिए अपने पास रखी काली मिर्च बेच दी। गर्मी की वजह से इलायची के बागान तबाह हो गए थे। ऐसे में किसानों को काली मिर्च, कोको और लौंग से उम्मीदें थीं। किसानों का कहना है कि एक हजार रुपये प्रति किलो की उम्मीद कर रहे थे। साल 2014 में काली मिर्च 750 रुपये प्रति किलो के भाव पर बिकी थी। दस साल बाद काली मिर्च की कीमत 680 रुपये प्रति किलो हो गई। साल 2017 में काली मिर्च की कीमत सबसे कम रही। उस समय यह 250 रुपये प्रति किलो थी। अब जब काली मिर्च को बेहतर दाम मिल रहे हैं तो इदुक्की के किसानों के पास बेचने के लिए फसल खत्म हो गई है। किसानों का कहना है कि मिर्च की खेती तभी फायदेमंद हो सकती है जब इसकी कीमत कम से कम 500 रुपये प्रति किलो हो। Bureau report Market Times TV. Bureau report Market Times TV.